घर पर अगर आप भी अपने बच्चे को मोबाइल फ़ोन देते हैं तो थोड़ा अलर्ट हो जाइए और इस खबर को जो है वो बहुत ध्यान से सुनिएगा। अगर आप माता-पिता हैं, आपके घर पर बच्चे हैं या आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, तो तमाम पेरेंट्स और आपको बता दें कि टीचर्स के लिए खबर ये है कि आपने बच्चों को बहुत बार घर पर और स्कूल पे टीचर्स ने सिखाया होगा कि गुड टच और बैड टच क्या है। लेकिन हाई कोर्ट की तरफ से अब एक आदेश आया है कि बच्चों को गुड टच और बैड टच के आगे भी आपको सिखाना होगा। क्यों सिखाना होगा? क्योंकि आप अपने बच्चों को मोबाइल फ़ोन देते हैं। अब बच्चा जब भी रोता है, माँ उसे चुप कराने के लिए मोबाइल फ़ोन पकड़ा देती है। यही कारण है कि छोटे-छोटे बच्चों के पास मोबाइल फ़ोन है। लेकिन एज ए माँ-बाप होने के नाते क्या आपको पता है कि आपका बच्चा मोबाइल पर क्या कर रहा है? आपकी बेटी या बेटा किससे मोबाइल पर चैट कर रहा है? किससे उसकी दोस्ती हो रही है और वो सोशल मीडिया को किस तरह से इस्तेमाल कर रहा है? यहाँ पर माँ-बाप अपने बच्चों को महँगे से महँगा फ़ोन देते हैं, लेकिन उनका कंट्रोल जो है वो उनके बच्चों के मोबाइल फ़ोन पर नहीं है। और हज़ारों ऐसे बच्चे हैं जो सोशल मीडिया पर चैटिंग करते हैं, हज़ारों ऐसे बच्चे-बच्चियाँ हैं जो सोशल मीडिया पर एक दूसरे से दोस्ती करते हैं। और आपको बता दें कि अब हाई कोर्ट की तरफ से ये एक आदेश आया है, जिसमें हाई कोर्ट ने कहा है कि गुड टच और बैड टच माइनर को आप ये तो सिखाते हैं, लेकिन आपको माइनर को virtual touch सिखाना होगा। यानी आपको सोशल मीडिया के उस दायरे के बारे में अपने बच्चे और बच्चियों को सिखाना होगा कि आप क्या बात कर रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं और सोशल मीडिया की क्या बाउंड्रीज है। खबर शुरू होती है एक 16 साल की लड़की से। 16 साल की लड़की जो है वो एक लड़के से दोस्ती करती है। बहुत सी लड़कियाँ हैं जो दोस्ती करती हैं और बहुत सी लड़कियाँ ऐसी भी हैं जो मोबाइल पर चैटिंग करने के साथ-साथ दोस्त बना लेती हैं और घूमने फिरने के लिए चली जाती हैं। बट इस 16 साल की लड़की को ऐसा नहीं पता था कि जब ये मोबाइल से चैटिंग करेगी, लड़के से दोस्ती करेगी, उससे पहली बार मिलने जाएगी, वही लड़का इसका किडनैप कर लेगा। आपको बता दें कि वो लड़का किडनैप कर कर जो है वो महाराष्ट्र ले जाता है, यानी मध्य प्रदेश ले जाता है। और आपको ये भी बता दें, मध्य प्रदेश में ले जाने के साथ वो इस लड़की को जो है बहुत बार हरास करता है और इसके साथ कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो नहीं होनी चाहिए। हालाँकि लड़की ने क्या किया था, सोशल मीडिया पर एक 16 साल की लड़की ने दोस्ती की। 16 साल की लड़की जो है वो माइनर है और दोस्ती करने के साथ वो लड़के पर ट्रस्ट करती है, उससे मिलने के लिए जाती है और जैसे ही वो पहली दफा उस लड़के से मिलने के लिए जाती है, लड़का उसका किडनैप कर लेता है। इस किडनैपिंग में आपको बता दें कि लड़के की माँ भी मदद करती है और दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से एक आदेश यही आया है कि जो माँ की पिटीशन है वो जो है खारिज कर दी जाती है, यानी वो बेल मांगते हैं, लेकिन इस बिहाफ पर उसकी बेल खारिज कर दी जाती है कि उसने अपने बेटे की मदद की है जब उसने 16 साल की लड़की को किडनैप किया। आपको बता दें कि उस लड़की को जो है वो प्रोसिक्यूशन में भी धकेलने की कोशिश की गई है, लेकिन जब ये मामला हाईकोर्ट पहुँचता है, हाईकोर्ट इस मामले में निष्कर्ष ये निकालता है कि आपको अपने बच्चों को सिर्फ गुड टच और बैड टच नहीं दिखाना सिखाना, आपको अपने बच्चों को virtual touch भी सिखाना है, आपको अपने बच्चों को ये भी सिखाना है कि वो मोबाइल फ़ोन पर किससे बात कर रहे हैं या किससे चैट कर रहे हैं, किस दायरे में रहकर उनकी बाउंड्रीज है, किस दायरे में रहकर उनकी लिमिटेशंस है और वो क्या कुछ जो है वो कर सकते हैं।
अब मैं आपको ये भी सिखा दूं कि यहाँ पर हाई कोर्ट ने ये कहा है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं माइनर एज के, जितने भी पेरेंट्स हैं जिनके घर पर माइनर बच्चे हैं, उन्हें अपने बच्चों को गुड टच और बैड टच से आगे बढ़कर virtual touch के बारे में सिखाना है और उन्हें ये बताना है कि वो मोबाइल पर किससे बात कर रहे हैं, कितनी बात कर रहे हैं, चैटिंग में किससे क्या कर रहे हैं, और माँ बाप को भी पता होना चाहिए कि वो चैटिंग क्या कर रहे हैं। ये तो हकीकत है, ये कोई फसाना नहीं है। आजकल बच्चे बच्चियां जो है वो इंटरनेट पर एक दूसरे से दोस्ती करते हैं, उनसे मिलने के लिए पहुंच जाते हैं। कई बच्चों की किस्मत अच्छी रहती है, वो घर पहुंच जाते हैं। जैसे इस बच्ची की किस्मत इतनी अच्छी नहीं थी, ये घर नहीं पहुंची। इससे लड़के ने जो है आपको बता दें किडनैप किया, जिसमें उसकी माँ ने भी मदद की। आगे मध्य प्रदेश ले गया लड़का, वहां पर बहुत ज़्यादा लोग थे जिन लोगों ने इसको जो है वो बहुत ज़्यादा हरास किया, सेक्सुअल हरासमेंट भी इसके साथ हुई। और आपको बता दें कि ऐसी ऐसी चीज़ें जो है वो इस बच्ची के साथ की गई जिसके बारे में हम आपको नहीं बता सकते। लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा कि अब माँ बाप जो हैं और स्कूल जो है वो इससे इनिशिएटिव ले और माँ बाप अपने बच्चों को virtual touch के बारे में सिखाएं। गुड टच और बैड टच को कहीं आगे लेकर जाना होगा ताकि हमारी इंटरनेट की क्या कुछ बाउंड्रीज हैं, हमारे गोल्स क्या हैं, हमारे बच्चे किस दायरे में रहकर किससे क्या बात करें, ये सिखाना होगा। और स्कूल में भी अवेयरनेस कैंपेन चलानी चाहिए ताकि तमाम स्कूल में सिखाया जाए बच्चियों को और बच्चों को भी कि सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल क्या है और सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल क्या है। दो महीने की दोस्ती और आप मिलने चले गए, ये कैसा ट्रस्ट था? आप सोचिए, ये बच्ची अपने घर नहीं आई और कई महीनों तक पुलिस इसे ट्रेस करती रही, कई महीनों के बाद ये बच्ची मिली है। अब लड़का और उसकी माँ जो है वो पुलिस हिरासत में, लड़के पर केस तो लंबा चलने वाला है, लेकिन लड़के की माँ ने भी बहुत ज़्यादा मदद की थी, इसलिए उसे भी जो है वो जेल के अंदर ही रखा गया। फिलहाल के लिए आपको बता दें कि ऐसी कोई भी चीज़ हो, आप उस चीज़ को जो है शेयर करें और पुलिस तक जो है वो ज़रूर पहुँचाएं।